नमस्कार, आपके साथ मैं हूं शिवेंद्र श्रीवास्तव।
और आपके साथ मैं हूं मुक्ता सिंह और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat पर हमारा खास Show अबकी बार आर-पार।
मार्च खत्म होते होते मौसम की गर्मी बढ़ रही है, लेकिन उससे ज्यादा बढ़ रही है चुनाव की गर्मी। इस चुनाव में मोदी की ललकार है तो विपक्ष की हुंकार है, क्योंकि इस बार होने वाला आर-पार है।
अबकी बार आर-पार होने वाला है। हम शुरू करने जा रहे हैं अपना खास Show जिसमें हम आपको बताएंगे अबकी बार चार सौ पार कितनी हकीकत, कितना फसाना। हम आपको अपने Show में हर राज्य की अहम loksabha सीटों और उसके Voting Pattern के बारे में भी बताएंगे। जितनी भी लहरें चली और चल रही हैं उन सभी के बारे में बताएंगे।
अपने इस खास Show में हम आपको बताएंगे अबकी बार चार सौ पार का नारा कैसे डिकोड हो रहा है। पिछले चुनाव में कई लहरें चली, चाहे वो इमरजेंसी के खिलाफ वाली लहर हो, नब्बे के दशक वाली मंडल कमंडल लहर या फिर मौजूदा राम लहर और मोदी लहर। क्या अबकी बार होगा आर-पार? क्या अबकी बार NDA होगा चार सौ पार?
हमारे इस खास Show की पहली कड़ी में देखते हैं आखिर अबकी बार चार सौ पार का इतना शोर क्यों है। बीजेपी अबकी बार चार सौ पार ही क्यों चाहती है? मोदी क्यों चार सौ पार से कम की बातें नहीं कर रहे हैं? मोदी चुनावी रैलियों में तो चार सौ पार की बातें कर रहे हैं, लेकिन इससे बड़ी बात उन्होंने देश की संसद में भी चार सौ पार का ऐलान कर दिया है, जिसकी चुनावी रैलियों के बयान से ज्यादा अहमियत है। आप भी सुनिए।
अब हमारी सरकार का तीसरा कार्यकाल भी बहुत दूर नहीं है। ज्यादा से ज्यादा सौ सवा सौ दिन बाकी है और अब की बार पूरा देश कह रहा है, अब की बार खड़गे जी भी कह रहे हैं। लेकिन अध्यक्ष जी, मैं आमतौर पर ये आंकड़े वांकड़े के चक्कर में नहीं पड़ता हूं, लेकिन मैं देख रहा हूं देश का मिजाज NDA को तो चार सौ पार कर ही के रहेगा, लेकिन भारतीय जनता पार्टी को तीन सौ सत्तर सीट अवश्य देगा। बीजेपी को तीन सौ सत्तर सीट और NDA को चार सौ पार।
तो जैसे कि अभी आपने शिवेंद्र मोदी जी को सुना, दो बार के प्रधानमंत्री को तीसरी बार इलेक्शन में जाने के पहले ये चार सौ पार का नारा लगाने की क्या जरूरत पड़ी?
बिल्कुल।
आपके हिसाब से इसका क्या सिग्निफिकेंस है?
देखिए, एक तो पहली बात यह है कि पार्टी में मोदी जब भी कोई बात कहते हैं तो उसका बड़ा रोल होता है, बड़ा प्रोस्पेक्टिव होता है, और उसी के चलते मोदी ने शायद एक तरीके से सिर्फ टारगेट नहीं दिया बल्कि मोटिवेट करने का भी काम किया है। केवल संसद में ही नहीं, बाहर भी जब भी रैलियों में या और तमाम सभाओं में गए, उनमें भी चार सौ पार का जो नारा दिया है, इसका मतलब एक टारगेट दे दिया। और अगर आप देखेंगे हाल फिलहाल के कुछ महीनों में तो मोदी की इस बात के बाद पार्टी के तमाम कार्यकर्ता, नेता, हर कोई इसी में जुड़ गया है और तमाम रणनीति के मुताबिक ही इसमें चीज़ें जोड़ी गई, चाहे वो ओ बी सी को लुभाने की बात हो, चाहे जयंत चौधरी को साथ लाने की बात हो किसानों के लिए, चाहे और तमाम और जो धड़े हैं जो जो इन्फ्लुएंस कर सकते हैं, चाहे वो छोटी पार्टी हो जिसमें दो चार सांसद ही हों, उन सबको लाने की कोशिश इसी कवायद के चलते हो रही है कि चार सौ पार तो इस बार लाना ही है।
जी
और ये एक संदेश मोदी ने देकर साफ कर दिया कि अगर मोदी ने कहा है तो उसको फॉलो करना है।
नहीं, लेकिन शिवेंद्र, ये चार सौ पार की बात आई कहाँ से? अभी आप जैसा आप बोल रहे हैं मोदी जी नहीं है, अब हर कार्यकर्ता अब की बार चार सौ पार की बात ही कर रहा है, कोई नहीं है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में, अब यही चल रहा है सिर्फ। तो इसकी शुरुआत कहाँ से हुई?
देखिए, सबसे पहले तो इस बारे में मोदी ने कहा। देखिए, शुरुआत में माना जा रहा था कि शायद मोदी का आखिरी चुनाव होगा और एक तरीके से इनको रिकॉर्ड बनाना है। इससे पहले बीजेपी के पास वो रिकॉर्ड नहीं है कि संसद में सबसे ज़्यादा सीटें आई हों, और मोदी शायद चाहते हैं, बीजेपी चाहती है, पूरा संगठन चाहता है कि कोई एक ऐसा रिकॉर्ड मोदी बना के जाए जो हमेशा याद किया जाए सियासत के इतिहास में। और इसमें चार सौ का ये आंकड़ा नारों के हिसाब से फिट बैठता है, इस बार चार सौ पार, अब की बार चार सौ पार। और दूसरी बात यह है, नंबर इतना बड़ा है कि वो अपने आप में साबित कर देगा कि बीजेपी से अच्छी कोई पार्टी नहीं। तो
नहीं, लेकिन आप क्योंकि राजनीति इतने दिनों से आप देखते आ रहे हैं, तो आप इसको कैसे देख रहे हैं? इसको बीजेपी का ओवर कॉन्फिडेंस कहेंगे या इलेक्शन नैरेटिव है ये?
देखिए, इलेक्शन नैरेटिव तो बनाने का काम बीजेपी जितना अच्छे से जानती है उतना कोई और पार्टी जानती नहीं है, लेकिन ये एक तरीके से ये एजेंडा भी है उनका, क्योंकि टारगेट बड़ा होगा तभी उसको फॉलो करने के लिए पुश कर पाएंगे। और लोग जानते हैं बीजेपी में कम से कम, बल्कि सियासत में लोग जानते हैं कि बीजेपी में आज की तारीख में मोदी माइनस कुछ नहीं, और उसी का मतलब यह है कि जो कुछ भी वहां से कहा जाएगा वो पत्थर की लकीर होगी, भले ही वो अचीव होगा नहीं होगा ये तो वक्त के गर्त में है, लेकिन अभी जो कह दिया उसको फॉलो करने के लिए नीचे से लेकर ऊपर तक नेता कार्यकर्ता सब जुटा रहेगा। तो टारगेट बड़ा रखेंगे तो उसको फॉलो करना भी ज़्यादा जो भी नतीजा आएगा।
बिल्कुल
देखिए, इसीलिए उन्होंने कहा कि तीन सौ सत्तर तो कम से कम बीजेपी की आनी चाहिए, चार सौ उनके घटक दलों की मिला के आनी चाहिए।
बिल्कुल, और इनका एक अपना ही तरीका है करने का, इस तरह से पूरा माहौल बना देते हैं कि लोगों के दिलो दिमाग पे ये बातें पूरी तरह से छा जाती हैं।
जी जी जी। तो आपने संसद में अब की बार चार सौ पार की हुंकार सुनी। प्रधानमंत्री मोदी ने आगामी लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी के लिए तीन सौ सत्तर सीटें और एनडीए के लिए चार सौ सीटों के पार जाने का लक्ष्य रखा है। वो लगातार ये दावा कर रहे हैं, देश के करीब आठ दशक के संसदीय इतिहास में पहली बार किसी आम चुनाव में इस तरह से सीटें हासिल करने का दावा शायद पहले कभी किसी ने किया हो।
ऐसा लग रहा है मानो बीजेपी की जीत तो सुनिश्चित है, बस बात चार सौ से पार जाने की है।
वास्तव में मोदी और बीजेपी के इस दावे का अपना एक मनोविज्ञान भी है। ये तथाकथित एंटी इनकम्बेंसी के खिलाफ जनता को अपने पक्ष में करने का एक तरीका भी होता है, जिसे पहले भी सरकारें आजमाती रही हैं। मोदी और उनकी मशीनरी इसको ज्यादा मजबूती से पेश कर रही है। मीडिया साथ है तो ये विपक्षी गठबंधन इंडिया पर मनोवैज्ञानिक दबाव बनाने की और शानदार कोशिश हो रह सकती है।
आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी दस साल के शासनकाल में हमेशा कांग्रेस से बड़ी लकीर खींच रहे हैं, नेहरू, इंदिरा और राजीव गांधी से भी बड़ी। तो आइए आंकड़ों के जरिए आपको चार सौ पार का मनोविज्ञान समझाते हैं।
तो क्या सचमुच बीजेपी के पक्ष में एक बड़ी चुनावी लहर हिलोरे मार रही है? इस सवाल का जवाब तलाशने की कोशिश करेंगे। पहले मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी का ग्राफ जरा आप देखिए। प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में बीजेपी को दो हज़ार चौदह में दो सौ बयासी सीटें मिली। दो हज़ार उन्नीस के लोकसभा चुनाव में बीजेपी ने पांच सौ पैंतालीस में से तीन सौ तीन सीटें जीती और अब दो हज़ार चौबीस में लक्ष्य बीजेपी के लिए तीन सौ सत्तर और एनडीए के लिए चार सौ पार का है।
बीजेपी और मोदी अपनी पॉपुलैरिटी के क्लाइमैक्स पर है। मोदी कांग्रेस मुक्त भारत का नारा देते रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि चार सौ पार के आंकड़े में मा लेकिन हकीकत यह है कि चार सौ पार के आंकड़े के मामले में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली बीजेपी अब भी पंडित जवाहरलाल नेहरू और उनकी बेटी इंदिरा गांधी की अगुवाई वाली कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में मिली सफलता से काफी दूर है। आंकड़े देखिए। देश के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की अगुवाई में कांग्रेस ने उन्नीस सौ इक्यावन बावन से उन्नीस सौ बासठ तक शुरुआती तीन आम चुनाव में लगातार जीत हासिल की थी। छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को देश का संविधान लागू होने के बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में पहले आम चुनाव हुए, जिसमें नेहरू के नेतृत्व में कांग्रेस ने लोकसभा की कुल चार सौ नवासी सीटों में से चार सौ उन्यासी सीटों पर चुनाव लड़ा था और उसे तीन सौ चौंसठ सीटें मिली थीं। इसके पांच साल बाद उन्नीस सौ सत्तावन में हुए आम चुनाव में नेहरू के नेतृत्व में कांग्रेस ने चार सौ नब्बे सीटों पर चुनाव लड़ा और उसकी सीटें बढ़कर तीन सौ इकहत्तर हो गई। नेहरू के नेतृत्व में उन्नीस सौ बासठ में हुए तीसरे आम चुनाव में कांग्रेस की सीटें घटकर तीन सौ इकसठ हो गई।
तो अगर शिवेंद्र, अगर आप देखिए ये सही होता है तो बीजेपी ने एक नई रवायत ही रच दी है। पहले एंटी इनकम्बेंसी पर वोटिंग होती थी, अब प्रो इनकम्बेंसी पर हो रही है। तो किस तरह का राजनीतिक परिवर्तन होता आप देख रहे हैं इस पूरी चीजों में?
देखिए, आमतौर पर लोकसभा के चुनाव में माना जाता था कि अगर सरकार बहुत खराब काम कर रही है या अपना जो जो बातें हैं अपनी स्टेब्लिश नहीं कर पा रही है तो उनको हटाने के लिए इनकम्बेंसी हो जाती थी। लेकिन जिस तरह से दस साल से सरकार बीजेपी चला रही है और जिस तरह का नैरेटिव गढ़ रही है, लगातार कोशिश कर रही है, इमेज बिल्डिंग की बात हो, चाहे भारत की बात हो, राष्ट्रीयता की बात हो, देश प्रेम की बात हो, ये सब चीजें, ऐसा माहौल क्रिएट हो गया है कि इनको जीत तो अपनी सुनिश्चित लगती है और कमोवेश विपक्ष को भी लगता है कि मामला तो टक्कर का है।
और ये जब नैरेटिव बना लिया तो ये इससे बेहतर मौका उनके सामने नहीं हो सकता कि उस रिकॉर्ड को भी तोड़ सकें जो कांग्रेस के शासनकाल में हुआ था।
जी
और ये सबसे बेहतरीन मौका है और इसी को शायद लेकर के चल रहे हैं और इसी के चलते मोदी ने ये हुंकार भरी कि चार सौ पार जाना है, क्योंकि अगर ये मौका नहीं मिला तो अगली बार क्या होगा पांच साल बाद पता नहीं, और इतना अच्छा मौका होगा भी कि नहीं, क्योंकि इससे पहले बीजेपी इस रूप में कभी सामने नहीं रही कि वो इतनी इमेज उसकी स्ट्रांग हो राष्ट्रीयता के नाम पे, देश प्रेम के नाम पे और तमाम दूसरे मुद्दों पर कि वो चार सौ की बात भी करें।
बिल्कुल। लेकिन आप देख रहे हैं एक तरफ ओवर कॉन्फिडेंस कहिए या कॉन्फिडेंस कहिए, एक तरफ चार सौ पार की बातें हो रही हैं, दूसरी तरफ एक एक करके अपने विरोधियों को धाराशाही करने की जो रणनीति है, के कविता से लेके केजरीवाल तक आप देखिए।
देखिए, मैंने कहा ना पहले से पहले ही आप समझ लीजिए इस बात को, ये बात बिल्कुल फैक्ट है कि जितने भी तरीके हो सकते हैं अपने इस आंकड़े को छूने के लिए, एक एक नंबर बढ़ाने के लेकर, चाहे वो विपक्षियों के ऊपर वार हो, चाहे कोई उनके साथ आना चाहते हो उसको मिलाने की बात हो, चाहे वो एक दो सीटें ही इफेक्ट करता हो। आम आदमी पार्टी के केजरीवाल को अगर वो जेल में है तो उसका सीधा फायदा बीजेपी को मिल सकता है। दिल्ली में जो सीटें हैं वो सीटें बीजेपी के लिए नाक का सवाल है।
बिल्कुल।
विधानसभा के चुनाव भले ही ना हो, लेकिन यहाँ लोकसभा के चुनाव में उनको वो अपनी सीटें रिटेन करना बहुत बड़ी चुनौती तो है ही, साथ ही जरूरत भी है। तो ये केवल के कविता का मामला नहीं है, केवल केजरीवाल का मामला नहीं है, केवल और उधर जो दूसरे राज्यों में विपक्षी सरकारें हैं वहां का मामला नहीं, वो एक एक जगह जहां से वो कुछ सीटें ले सकते हैं उन सब के प्रयास किए जा रहे हैं।
नहीं, लेकिन जैसे आपने बात दिल्ली की की तो कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी एक उनके लिए खतरा तो पैदा कर ही सकती थी, तो कहीं इस बात का तो उन्हें डर था ही।
बिल्कुल, देखिए स्वाभाविक सा कंटेंडर था यहाँ पर, केजरीवाल की सरकार थी, उनका व्यवस्था थी, जैसे व्यवस्था पर आरोप लगते रहते हैं और उनका इस्तेमाल भी होता रहता है वैसे।
नहीं, और सबसे बड़ी बात मैं आपको यहाँ टोक रही हूँ कि आ, क्योंकि अब आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के साथ आने से ये खतरा ज्यादा बड़ा लग रहा था,
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए राष्ट्रीय पार्टी के साथ आ गए, कांग्रेस का अपना एक जनाधार रहा है, भले ही पिछले चुनाव में उनकी परफॉर्मेंस अच्छी ना रही हो, लेकिन अगर माहौल बीजेपी के खिलाफ जरा सा भी बनता है दिल्ली में और केजरीवाल की सरकार की होने वजह से बनता है दिल्ली में और कांग्रेस उसके साथ मिल जाती है, तो उसका सीधा सीधा फायदा तो होता ही और नुकसान बीजेपी को उठाना पड़ता है। इसलिए तमाम जो इक्वेशंस, जितने डेवलपमेंट्स हो रहे हैं वो सब एक एक करके इसी तरफ इशारा करते हैं। या
तो यानी आप समझ ही गए होंगे कि मोदी जी ने जो अब की बार चार सौ पार का लक्ष्य रखा है उसमें बीजेपी को अकेले तीन सौ सत्तर सीटों का लक्ष्य है। इस नारे में मोदी जी सीटों के मामले में नेहरू जी के आंकड़ों को पार कर रहे हैं। तीन सौ सत्तर का लक्ष्य वो रख ही रखे हैं। नेहरू जी को सिर्फ उन्नीस सौ इकहत्तर में तीन सौ इकहत्तर सीटें मिली थी। तीन सौ सत्तर का नंबर बीजेपी के लिए सांकेतिक भी है, क्योंकि मोदी सरकार ने दो हज़ार उन्नीस में जम्मू कश्मीर से अनुच्छेद तीन सौ सत्तर हटाया था। अगर मोदी जी अपने इस बार के नारे को पूरा कर लेते हैं तो वो नेहरू से आगे हो जाएंगे।
अब सवाल वही, नेहरू जी से आगे निकल गए तो फिर चार सौ पार की रट क्यों? इसकी जड़ में एक और कारण दिखाई दे रहा है। आंकड़े देखिए, इसके लिए आपको नेहरू जी की बेटी इंदिरा गांधी वाली कांग्रेस के आंकड़े देखने पड़ेंगे। उन्नीस सौ छियासठ में प्रधानमंत्री बनने के बाद इंदिरा गांधी को उन्नीस सौ सड़सठ में आम चुनाव का सामना करना पड़ा था। कांग्रेस ने पांच सौ सोलह सीटों पर चुनाव लड़ा था, लेकिन पहली बार उसका आंकड़ा तीन सौ से नीचे चला गया।
और वह दो सौ तिरासी सीटें ही जीत सकी। उसके वोट शेयर में भी गिरावट आई। लेकिन उन्नीस सौ इकहत्तर में समय से पहले कराए गए चुनाव में इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने तीन सौ बावन सीटें जीती। कांग्रेस ने बंटवारे के बाद जिन परिस्थितियों में उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव हुए थे और उसमें इंदिरा गांधी को जिस तरह की सफलता मिली, दरअसल इसे देश में संसदीय इतिहास में पहली बार इंदिरा लहर कहा जाता है।
एक तरफ चार सौ पार की बात हो रही है, बड़ी बड़ी बातें हो रही हैं, इतना कॉन्फिडेंस दिख रहा है, दूसरी तरफ नेवर सीन बिफोर जोड़ तोड़ आप देख रहे हैं या माइक्रो मैनेजमेंट देख रहे हैं। किस तरह से आप इस पूरी चीज को देखते हैं?
देखिए, सबसे पहली बात तो ये, जब इससे पहले जब बड़ा आंकड़ा बनाया था तो जिसकी बात अभी मैं कर रहा था कि इंदिरा लहर कहा गया, इस बार चुनाव आयोग ने साफ कर दिया गया कि किसी भी तरीके का ऐसा नारा नहीं दिया जाना है जिसमें कि मोदी की लहर या किसी की लहर है, यानी उसको वो ठीक नहीं मानते हैं। तो ये सब बातें तो कहनी नहीं है। लेकिन चार सौ पार का जो आंकड़ा पार करने की बात कही है, उसके लिए मोटिवेट करने के लिए बहुत सारे और फैक्टर्स हैं और स्ट्रेटजी के तहत पे भी बहुत सारी चीजें हैं जिनको फॉलो किया जाता है। मोटिवेट करने के लिए मोदी लगातार संसद से लेकर के सड़क तक तमाम जगह कहते रहे कि चार सौ के पार जाना है, और जो स्ट्रेटजी के पार्ट है उसमें अलग अलग घटक दल, चाहे एनडीए के रहे हों और चाहे यूपीए के दौरान रहे हों, उन सबको भी अपने पास लाने की कोशिश। जो जयंत चौधरी को समाजवादी पार्टी से हटा करके, अखिलेश यादव से हटा करके बीजेपी अपने साथ लाई, उसके पीछे बड़ी रणनीति है।
बिल्कुल।
किसान नाराज थे, किसान बाद में प्रदर्शन कर रहे थे, और उसके बाद जयंत चौधरी को ला करके एक तरफ मैसेज देने की कोशिश की उन्होंने कि किसी न किसी रूप में हम साथ में हैं और साथ आएंगे, सीटें जीतेंगे तो आगे किसानों का फायदा होगा। जयंत चौधरी को भी झोली भर के खूब दे दिया। ओबीसी के सम्मेलन पिछले एक साल से बीजेपी हर राज्य में जहां जहां सरकार है और जहां जहां संगठन है उनका, वहां लगातार कर रही है ताकि बता सके ओबीसी को कि बीजेपी उनके साथ है। इसी तरीके से महिलाओं की सुरक्षा को लेकर के, चाहे चाहे मध्य प्रदेश में हो, चाहे वो गुजरात में हो, चाहे दूसरे और राज्यों में हो, वो सब चीजें जो कर रही है उसके पीछे सीधे मकसद यह है कि जो छोटे छोटे पॉकेट्स हैं जिनमें कोई भी चीज इन्फ्लुएंस कर सकती हो वो लेकर के आती है। तो ये जो खेल है सारा, जो रणनीति है, वो इसीलिए है कि इस आंकड़े को पूरा करने के लिए कुछ भी किया जाए। और इस आंकड़े को पूरा करने से ज्यादा जरूरी जो पीछे की बात है वो ये कि कांग्रेस का जो अब तक का रिकॉर्ड है वो तोड़ दिया जाए।
तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान से युद्ध जीता, बांग्लादेश बनवा दिया, वो दुर्गा कहलाई, उनकी लोकप्रियता चरम पर थी। लेकिन उन्नीस सौ पचहत्तर तक आते आते जब उनके चुनाव को इलाहाबाद हाईकोर्ट ने अवैध घोषित कर दिया, तब वो बौखला गईं और देश में इमरजेंसी लगा दी। इमरजेंसी और जबरन नसबंदी के खिलाफ देश में इंदिरा गांधी के खिलाफ ही लहर खड़ी हो गई। इसे जनता लहर कहा जाता है। उन्नीस सौ सतहत्तर में इंदिरा गांधी सत्ता से बेदखल हो गई। इसके महज ढाई साल बाद ही देश में फिर लोकसभा चुनाव हुए उन्नीस सौ अस्सी में। उन्नीस सौ अस्सी में हुए लोकसभा चुनाव में इंदिरा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने तीन सौ तिरपन सीटें जीतकर वापसी की थी। कांग्रेस को चालीस पॉइंट छह नौ फीसदी वोट मिले थे।
आपने नेहरू और इंदिरा गांधी वाली कांग्रेस को मिली सीटें देख ली, वोट शेयर भी देख लिया। बीजेपी अकेले दम पर अभी तक तीन सौ पचास पार नहीं कर सकी है। जाहिर है मोदी के नेतृत्व में हुए पिछले दो चुनाव में बीजेपी नेहरू और इंदिरा को मिली सीटों और वोट शेयर की तुलना में अब भी काफी पीछे है। भाई तो ये तीन सौ तीन सौ पचास की बात है, मोदी जी तो अब की बार चार सौ पार का एजेंडा लेकर चल रहे हैं। अब आपको कांग्रेस का चार सौ पार का आंकड़ा दिखाते हैं। मोदी और बीजेपी के दिमाग में शायद ही ये आंकड़ा घूम रहा है। जहां तक किसी पार्टी के अकेले दम पर चार सौ से ज्यादा लोकसभा सीटें जीतने की बात है, तो अब तक केवल एक बार उन्नीस सौ चौरासी में कांग्रेस ने कमाल किया था। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुए चुनाव में राजीव गांधी की अगुवाई में कांग्रेस ने चार सौ चार सीटें जीती थीं और उसे उनचास पॉइंट एक फीसदी वोट मिले थे।
तो क्या मोदी जी का यही टारगेट है कि वो ये ये जो है इसको ये तोड़ना चाहते हैं कांग्रेस का जो रिकॉर्ड है?
देखिए, खुलकर के मोदी जी ने कभी ये नहीं कहा कि कांग्रेस का रिकॉर्ड तोड़ना चाहते हैं, क्योंकि उनके नाम रिकॉर्ड जो है वो चार सौ चार का है और अगर उसको नहीं पूरा कर पाते हैं तो विपक्ष को बाद में भी एक मुद्दा मिल जाएगा, भले ही पार्टी जीत जाए, क्योंकि उसके बाद के तमाम बयानों में, बातों में बात आएगी कि मोदी जी तो ऐसी बात कह रहे थे कि हम कांग्रेस को पीछे कर देंगे, लेकिन वो चार सौ भी नहीं पा पाए। तो मोदी जी ने बड़ा सोच समझ कर रणनीति के तहत स्ट्रेटेजिकली ये बात कही कि चार सौ पार किसी का आंकड़ा नहीं है, चार सौ पार हमको जाना है, वो चार सौ एक भी हो सकता है, चार सौ दस भी हो सकता है, लेकिन पीछे जो रणनीति है, जो पीछे सोच है, वो ये कि एक बार तो ऐसा हो कि मोदी के नेतृत्व में जब तीसरी बार सरकार बने तो चार सौ चार का जो रिकॉर्ड कांग्रेस के नाम पे है, इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुआ था और एक बहुत जबरदस्त देश में लहर थी कि उनके साथ जो हुआ उसका फायदा कांग्रेस को मिला। उस वक्त ये कहा जाता था कि अगर कांग्रेस की तरफ से किसी अननोन इंसान को भी खड़ा कर दिया जाएगा तो जीत जाएगा, और वही हुआ था। राजीव गांधी प्रधानमंत्री बने थे, चार सौ चार का आंकड़ा पार हुआ था। तो वो एक तरीके से छुपी हुई मंशा ही दिखती है कि उस आंकड़े को पार कर लेंगे, रिकॉर्ड टूट जाएगा, तीन बार प्रधानमंत्री बन जाएंगे, बहुत सारी चीजें हैं।
बहुत सारी चीजें।
तो बहुत सोच समझ के कही गई ये लाइन है, ये बात है और ये आंकड़ा है।
शिवेंद्र, आप क्योंकि ग्राउंड रियलिटीज भी देख रहे हैं, आपको क्या लग रहा है कितना आसान है ये चार सौ पार का आंकड़ा? क्योंकि विपक्ष, हालांकि ये भी सच है कि एक एक करके, जैसा मैंने पहले भी कहा कि एक एक करके धाराशाही करते जा रहे हैं विपक्ष को, ऑपोजिशन कुछ कुछ कमजोर पड़ता भी दिख रहा है, लेकिन आपको क्या लग रहा है ग्राउंड रियलिटी क्या कहती है, कितना आसान और कितना मुश्किल है इनके लिए?
देखिए, चार सौ पार का नारा दिया जाना अलग बात है, लेकिन उसको पहुंच पाना बहुत ही मुश्किल काम है। और वो आमतौर पर किसी भी देश में, केवल भारत में नहीं, किसी भी देश में तब होता है जब एक तरफा लहर हो, एक तरफा लोग जुड़ जाएं और ये मास मूवमेंट होता है, पब्लिक के सेंटिमेंट्स जुड़ते हैं। सेंटिमेंट्स जुड़े, इसके लिए कोई ऐसी घटना होती है जिस घटना का उसमें बहुत अहम रोल होता है, जैसे राजीव गांधी के साथ हुआ था। लेकिन अभी देश में जिस तरह का माहौल है, जो चीज़ें हैं जिनके बिना पर बीजेपी अपने पक्ष में ला सकती चीज़ों की, वो देश प्रेम है, राष्ट्र प्रेम है, देश के विकास की बात है, दुनिया में देश की पहचान की बात है, ये सब चीज़ें हैं। लेकिन इसमें लोगों के मतभेद होते हैं, क्योंकि लोग उसको अलग अलग नज़रिए से देखते हैं।
जी।
कोई इकोनॉमी के लिहाज से देखता है, कोई रोजगार और बेरोजगारी से देखता है, कोई और इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के आधार पर देखता है, तो वो चीज़ें बहुत ज़्यादा जोड़ती नहीं है। इसलिए चार सौ का आंकड़ा पार करना एक लिहाज से इस तरह से तो मुश्किल है। दूसरा और चीज़, जितने स्टेट्स हैं सब जगह बीजेपी की सरकार नहीं है, और जहां जहां मायने रखता है, खासकर उत्तर प्रदेश की हम बात करें, जो वहां पे इतनी सीटें हैं, अस्सी सीटों में से इतनी सीटें लाना इतना आसान नहीं होगा। वहां समाजवादी पार्टी है, वहां कांग्रेस है, हालांकि कांग्रेस का उतना बड़ा आधार नहीं है। बसपा में उन्होंने मायावती को एकदम गर्त में कर दिया और मायावती खुद भी एकदम बिल्कुल नेपथ्य में चली गई।
लेकिन अगर आप यू पी की बात करें तो बीजेपी इस बार काफी सीटें क्लेम कर रही है, उसका कहना है कि वो ऑलमोस्ट पचहत्तर सीटों तक की बात कर रहे हैं, तो आपको लग रहा है कि ये फिजिबल है ये आंकड़ा?
देखिए, होने को आंकड़ा अस्सी का पूरा कर सकते हैं, ये भी हो सकता है, लेकिन जो प्रैक्टिकली है वो पॉसिबल नहीं दिखता। समाजवादी पार्टी भी वहां पे काम करती है, वहां पे कांग्रेस भी काम करती है, आम आदमी पार्टी ने अभी एंट्री की है, बसपा वहां लंबे समय से काम करती रही है। इसके अलावा और निर्दलीय ऐसे हैं जो इन्फ्लुएंशियल हैं, लेकिन इन सबसे पार पाना एक एक कदम पर। लेकिन आप अगर उस पर नजर डालेंगे तो आपको लगेगा हर एक कदम को उन्होंने रोकने की कोशिश की है। अभी जौनपुर में जो धनंजय सिंह के टिकट की बात हो, वो नहीं लड़ पाए।
जी।
अगर वो बीजेपी से टिकट नहीं मिला था तो डेंट कर सकते।
तो इस पूरी चीजों में आप मायावती को कहाँ देख रहे हैं?
देखिए, मायावती तो शुरुआत से ही इस पूरे मामले में, जिसे नेपथ्य में नहीं होता, पर्दे के पीछे शुरुआत से चली गई। केवल इस चुनाव से नहीं, इससे पहले विधानसभा चुनाव हुए, उससे पहले लोकसभा चुनाव हुए, उससे पहले भी विधानसभा चुनाव हुए, दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार उन्नीस, दो हज़ार बाईस और अब दो हज़ार चौबीस आ गया। इन सारे चुनावों में अगर मायावती के एक्टिविटीज को देखेंगे तो कहीं से आपको लगेगा नहीं कि एक इतनी बड़ी नेता जो कि दलितों पिछड़ों की बात करती थी, इतनी बड़ी पार्टी थी, चार बार मुख्यमंत्री रही स्टेट की, वो इतनी न्यूट्रल हो जाएंगी। अब उसके पीछे उनकी उम्र का तकाजा है, या उनकी राजनीति में रुचि नहीं रह गई ये है, या किसी तरह का दबाव है, या कोई डील है, तमाम सारी बातें, सारे आरोप सामने आते रहते हैं, कुछ भी हो सकता है। लेकिन मायावती जिस तरह से चुनाव लड़ रही हैं, कोई भी ऐसा शख्स जो उम्मीद करता हो, एक बार की कोशिश कर रहा हो कि मैं प्रधानमंत्री बन जाऊं, इस लेवल की सोच रखने वाला हो और उतनी सामर्थ्य रखने वाला हो, लगता हो, प्रतीत होता हो, वो एकदम शांत हो जाए, वो बड़ा अजीब सा लगता है। और ये सबके लिए सोचने की बात है।
नहीं तो सपा और कांग्रेस का साथ आपको लगता है कर पाएगा कुछ कमाल?
देखिए, कांग्रेस से बहुत ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, लेकिन सपा के साथ आने से एक फायदा जरूर होगा कि सपा का अपना जो जनाधार है वो बहुत डिफरेंट है और वो हमेशा बीजेपी के विपरीत रहा है। कांग्रेस के साथ आ जाने से ये है कि जो उनका गठबंधन है उसके हिस्से में बहुत से सेंटिमेंटल वोट चले जाएंगे। यानी कि अगर कहीं पे कांग्रेस का कैंडिडेट है और वहां पे बीजेपी का भी है और सपा से समर्थित है, तो सपा को वोट न देने का दुविधा उसके सामने नहीं होगी, तो कांग्रेस की झोली में जा सकता है। लेकिन कितनी जगहों पर फर्क डालेगा, फायदा होगा, ये अभी कहना मुश्किल है।
चलिए, तो हालांकि अपवाद ही है क्योंकि उन्नीस सौ चौरासी का चुनाव इंदिरा गांधी की हत्या के बाद हुआ था। कांग्रेस के पक्ष में सहानुभूति की लहर थी और राजीव गांधी की अगुवाई वाली कांग्रेस को सहानुभूति का लाभ मिला था। मोदी ने प्रधानमंत्री बनने के बाद से पिछले एक दशक में बीजेपी ने खुद को चौबीस घंटे काम करने वाली चुनावी मशीनरी में बदल दिया है। मोदी हर पुरानी लकीर से बड़ी लकीर खींचना चाहते हैं।
तो मुक्ता जी, ये हो सकता है अबकी बार चार सौ पार का नारा गढ़ने की वजह, लेकिन ये सीटें मिलेंगी कहां से? क्या बीजेपी के लिए तीन सौ सत्तर और एनडीए के लिए चार सौ सीटों का लक्ष्य बेहद आसान है या इसकी राह में कुछ रोड़े आ रहे हैं?
इन चुनौतियों की चर्चा करेंगे अबकी बार आर-पार के अगले एपिसोड में। तब तक के लिए आज के शो में बस इतना ही। बाकी खबरों के लिए देखते रहिए Shreshth Bharat.
नमस्कार।
नमस्कार।